तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूं एक कोरियन हॉरर मूवी को, जिसका नाम है Horror Stories 2। ये मूवी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। और अब हम इसी के साथ चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी शुरू होती है मिस्टर पार्क नाम के एक आदमी को दिखाते हुए। मिस्टर पार्क एक इंश्योरेंस कंपनी का मालिक होता है और वो रात के टाइम किसी वजह से अपनी कंपनी में ही रुका था। अब मिस्टर पार्क को बाहर से कुछ शोर आता है और जब वो जाके चेक करता है तो उसे मिलती है सीयंग नाम की एक लड़की, जिसे एक आदमी परेशान कर रहा था। असल में वो आदमी कंपनी में अपने पैसे लेने के लिए आया था, क्योंकि ये कंपनी लोगों के साथ काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड करती है और वो सीयंग को कंपनी का एक एम्प्लॉय समझ रहा था। अब सीयंग और मिस्टर पार्क उस आदमी को मिलकर भगा देते हैं, जिसके बाद हमें पता चलता है कि सीयंग असल में भूतों को देख सकती है और वो आज रात मिस्टर पार्क की मदद करने के लिए आई है ताकि उसे इस कंपनी में जॉब मिल सके। अब मिस्टर पार्क सीयंग को इंश्योरेंस केस फाइल्स के रूम में ले जाता है, जहाँ पे मिस्टर पार्क सीयंग को कुछ ऐसी फाइल्स दिखाता है जो बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस है। मिस्टर पार्क सीयंग को अपनी पावर्स का यूज़ करने के लिए बोलता है और अब सीयंग का ये काम है कि उसे पता लगाना है कि इंश्योरेंस वाले लोगों के साथ आखिर हुआ क्या था। पर इस पूरे सीन में सीयंग को एक काली शक्ति मिस्टर पार्क के आसपास फील होती है। अब सीयंग पहली इंश्योरेंस फाइल देखती है और पता लगाती है कि आखिर वो फाइल जिन लोगों की है उनके साथ क्या हुआ था। वो फाइल होती है दोंगवुक नाम के एक लड़के की और फिर सीन दोंगवुक पे ही चले जाता है। दोंगवुक सुबह सोकर उठता है और जैसे जैसे वो अपना डेली का काम करता है हमें पता चलता है कि दोंगवुक ने ऑनलाइन ट्रेडिंग करके बहुत सारा पैसा कमा लिया है और अब वो अपनी लाइफ को एक ब्रेक देने के लिए अपने दोस्त सुंग क्यून के साथ एक ट्रिप पे जा रहा है। सुंग क्यून असल में दोंगवुक का बिजनेस पार्टनर भी होता है और जितने भी पैसे दोंगवुक ने कमाए थे उसमें से आधा पैसा सुंग क्यू का था। अब सुंगक्यू और दोंगवुक एक पहाड़ी पे घूमने पहुंचते हैं, जहाँ पे वो दोनों पहाड़ी के किनारे खड़े होकर अपनी फोटोज खींचते हैं। फोटोज खींचते वक्त पहाड़ी के किनारे वाला पत्थर टूट जाता है और दोंगवुक नीचे गिर जाता है, पर गिरते हुए दोंगवुक सुंगक्यू को भी अपने साथ नीचे खींच लेता है। अब दोंगवुक और सुंगक्यू दोनों ही एक क्लिफ पे फंस जाते हैं और वो दोनों पहाड़ी से गिरने के बाद मरने से तो बच गए थे, पर अब उस क्लिफ पे ना तो खाना था और ना ही पानी। इसके बाद उन दोनों की बहुत बुरी हालत हो जाती है और ऐसे ही चार दिन बीत जाते हैं। चार दिन बाद एक हेलीकॉप्टर वहां से निकलता है, पर वो उन दोनों की आवाज़ नहीं सुन पाता।
कुछ देर बाद सुंक्यू को दोंगवुक की जेब में एक चॉकलेट बार दिखाई देती है और सुंक्यू दोंगवुक को उसे शेयर करने के लिए बोलता है, पर दोंगवुक बोलता है कि हम पर बस यही एक खाने की चीज़ है और हम इसे वेस्ट नहीं कर सकते। अब रात के टाइम दोंगवुक सो जाता है और सुंक्यू दोंगवुक को उठा देता है। उठने के बाद दोंगवुक देखता है कि उसकी जेब में से चॉकलेट गायब हो गई है। दोंगवुक तुरंत ही इस बात का इल्ज़ाम सुंक्यू पे लगा देता है और उन दोनों में बहसबाजी हो जाती है। सुंक्यू दोंगवुक को बोलता है कि उसने चॉकलेट नहीं चुराई और दोंगवुक अपने दोस्त की बात पे आराम से यकीन कर लेता है। पर इसके बाद जब सुंक्यू सो जाता है तो हम दोंगवुक को देखते हैं जो चॉकलेट को कुछ पत्थरों के नीचे छुपा देता है। कुछ देर बाद जब सुंक्यू गहरी नींद में चले जाता है तो दोंगवुक अकेले ही चॉकलेट को खाने लगता है, पर तभी सुंक्यू नींद में बातें करने लगता है और दोंगवुक के हाथ से चॉकलेट पहाड़ी से नीचे गिर जाती है। नींद में सुंक्यू अपने पापा से बात कर रहा था और जागने पे सुंक्यू बोलता है कि उसके पापा ने उसे सपने में बोला है पहाड़ी से नीचे देखने के लिए। अब सुंक्यू पहाड़ी से नीचे देखता है और उसे मिल जाती है चॉकलेट जो एक पत्थर पे अटक गई थी। अब सुंक्यू फैसला करता है उस चॉकलेट को लाने का। सुंक्यू पहाड़ी से नीचे उतरता है और दोंगवुक सुंक्यू को पकड़ कर रखता है। नीचे उतरने के बाद सुंक्यू देखता है कि दोंगवुक ने पहले से ही वो चॉकलेट खा रखी है, जिससे सुंक्यू को बुरा लगता है। अब जैसे ही दोंगवुक सुंक्यू को बहाने मारने लगता है, वैसे ही सुंक्यू का बैलेंस बिगड़ जाता है और वो पहाड़ी से गिरकर मारा जाता है। अगली सुबह दोंगवुक एक नोट पे अपने खून से मदद के लिए मैसेज लिखता है और उस नोट को हवा में छोड़ देता है। अब रात हो जाती है और दोंगवुक को क्लिफ के नीचे से कुछ शोर सुनाई देने लगता है और जब दोंगवुक नीचे झांक कर देखता है तो उसे दिखाई देती है सुंक्यू की आत्मा जो नीचे से ऊपर आ रही थी। अब दोंगवुक बुरी तरह डर जाता है और जैसे जैसे सुंक्यू की आत्मा क्लिफ पर पहुंचती है वैसे ही एक हेलीकॉप्टर दोंगवुक को बचाने के लिए आ जाता है। उस हेलीकॉप्टर से लोग नीचे उतरते हैं और जब वो दोंगवुक को देखते हैं तो दोंगवुक अपने होश में नहीं होता और उसकी आंखें भी सफ़ेद होती हैं। अब कुछ दिनों बाद दोंगवुक हॉस्पिटल से ठीक होकर निकलता है और उसे पता चलता है कि उसके दोस्त सुंक्यू के पापा मर चुके हैं और इसका मतलब सुंक्यू के पापा की आत्मा सुंक्यू से उसके सपने में मिलने आई थी जब वो अपने सपने में बात कर रहा था। अब दोंगवुक सुंक्यू के पापा की भस्म के पास जाता है और वो उनसे माफ़ी मांगता है, पर सुंक्यू के पापा की आत्मा वहाँ पे आ जाती है और वो दोंगवुक को बुरी तरह डरा देती है। अब रात को सोने के बाद भी दोंगवुक को सपने में सुंक्यू की आत्मा दिखती है और अब दोंगवुक बुरी तरह डरने लगता है। कुछ देर बाद सुंक्यू का छोटा भाई यंगयुन दोंगवुक के घर आता है और यंगयुन दोंगवुक को बताता है कि पुलिस को सुंक्यू की बॉडी जंगल में कहीं नहीं मिली क्योंकि जानवर उसे खा गए हैं और पुलिस को सिर्फ संक्यू का एक हाथ मिला है जिसका अंतिम संस्कार कल कर दिया जाएगा।
अब यंगयुन दोंगवुक से वो फोटोज मांगता है जो पहाड़ी पे खींची गई थी, पर दोंगवुक चुपके से उस फोटो को डिलीट कर देता है जिसमें ये साफ पता चल रहा था कि सुंक्यू को पहाड़ी से गिराने वाला दोंगवुक है। फोटो डिलीट करने के बाद यंगयू को पता चल जाता है कि दोंगवुक ने कोई फोटो डिलीट करी है और दोंगवुक तभी घबरा जाता है और अचानक से ही यंगयू बदल जाता है खौफनाक सुंक्यू की आत्मा में, जिसे देखकर दोंगवुक बुरी तरह चिल्लाने लगता है। अब तभी सब कुछ ठीक हो जाता है और यंगयुन अगले दिन दोंगवुक को अस्थियों का विसर्जन करने के लिए बुलाता है और हमें ये भी पता चलता है कि सुंक्यू की आत्मा यंगयुन के सपने में आई थी और वो चाहती है कि उसकी अस्थियों का विसर्जन दोंगवुक करे। अब अगले दिन दोंगवुक और यंगयुन उसी पहाड़ी पे विसर्जन करने के लिए पहुंचते हैं, जहां पे जब दोंगवुक अस्थियों वाला मटका खोलता है तो उसमें होती है एक चॉकलेट बार और इसका मतलब यंगयुन को दोंगवुक की सारी सच्चाई पता है और यंगयुन को असल में ये लग रहा था कि दोंगवुक ने सुंक्यू को जानबूझकर मारा है ताकि उसे पैसों का बंटवारा ना करना पड़े। अब यंगयुन दोंगवुक को उसी पहाड़ी से नीचे गिरा देता है और एक बार फिर से दोंगवुक उसी क्लिफ पे फंस जाता है। कुछ ही देर में रात हो जाती है और एक बार फिर से दोंगवुक को पहाड़ी के नीचे से शोर सुनाई देता है। अब दोंगवुक देखता है कि सुंक्यू की आत्मा उसे मारने के लिए आ रही है और अब दोंगवुक पे भागने की भी कोई जगह नहीं होती। कुछ ही देर में सुंक्यू की आत्मा क्लिफ पे पहुंच जाती है और वो दोंगवुक को पकड़कर मार डालती है और किसी को पता नहीं चलता कि आखिर दोंगवुक के साथ क्या हुआ। सीन वापस जाता है सी यंग और मिस्टर पार्क पे, जहाँ पे अब सी यंग को पता चल गया था कि दोंगवुक के साथ आखिर क्या हुआ था। अब मिस्टर पार्क सी यंग के टैलेंट की तारीफ करने लगता है और वो एक और अनसॉल्व्ड इंश्योरेंस केस फाइल को सी यंग को दे देता है। इस सीन में हमें ये भी पता चलता है कि मिस्टर पार्क अपनी फैमिली पे ज़्यादा ध्यान नहीं देता और अब सी यंग दूसरी फाइल की कहानी सुनाना स्टार्ट करती है। सीन कहानी में जाता है जहाँ पे सबसे पहले हमें एक घायल लड़की को एम्बुलेंस में दिखाते हैं और इसी के साथ हमें कुछ अजीब छोटे-छोटे सीन्स को भी दिखाया जाता है जिसमें एक कार एक्सीडेंट और एक बूढ़े आदमी को हम देख पाते हैं। यहाँ से सीन जाता है तीन स्कूल की लड़कियों पे जो रात के टाइम ड्रिंक करके गाड़ी चला रही होती है। उन लड़कियों का नाम होता है जी यून, सियोन जू और मीरा और वो तीनों असल में अपने एग्जाम में फेल हो गई थी और अब उनका प्लान था एक विला में जाके पार्टी करने का। अब नशे की वजह से वो तीनों रोड पे ध्यान नहीं देती और एक ट्रक उनके सामने आ जाता है और उन तीनों की गाड़ी रोड से बाहर निकल जाती है और उसका एक्सीडेंट हो जाता है। कुछ देर बाद मीरा जी यून को होश में लाती है और एक्सीडेंट के बाद सियोनजू के पैर में चोट लग गई थी और वो तीनों ही चौंकी हुई थी कि वो एक्सीडेंट के बाद जिंदा कैसे बच गई। अब वो तीनों फैसला करती हैं पास के एक एसओएस बॉक्स तक जाने का, जहाँ पे से वो तीनों पुलिस को कॉल कर पाएंगी। वो तीनों अब धीरे-धीरे आगे बढ़ना स्टार्ट करती है, पर जी यून को ऐसा लगता है जैसे उसका नाम कोई जंगल में पुकार रहा है।
कुछ देर बाद वो तीनों पहुंच जाती हैं एसओएस बॉक्स तक, पर उस बॉक्स में फ़ोन ही नहीं होता और अब सियोनजू चिल्लाने लगती है और अब वो तीनों बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाती है। अब उन तीनों को जंगल में चमकती हुई एक रोशनी दिखाई देती है और वो तीनों फैसला करती हैं उस रोशनी तक पहुंचने का। और अब जी यून को फिर से उसका नाम सुनाई देता है और वो श्योर हो जाती है कि उसे कोई बुला रहा है, पर जी यून इस बात को इग्नोर करती रहती है। थोड़ी देर में ही जी यून को अपना नाम और जोरों से सुनाई देने लगता है और वो आवाज़ असल में उसकी माँ की होती है। और अब जी यून की दोस्त भी डरने लगती है, पर वो तीनों उस रोशनी तक जाने की कोशिश करती रहती है। कुछ देर और जंगल में चलते हुए उन लड़कियों को डरावनी आवाज़ें आने लगती हैं और अचानक से ही बहुत सारी डरावनी स्पिरिट्स उन तीनों के सामने आ जाती है। वो तीनों उन आत्माओं को देखकर बुरी तरह डर जाती हैं और वो भागना शुरू कर देती है। काफ़ी देर तक वो आत्माएं उन लड़कियों का पीछा करती रहती हैं और भागते भागते वो तीनों उस रोशनी तक पहुंच जाती हैं। पर इस पूरे सीन में जीयोन को बार बार एक हॉस्पिटल का विजन आ रहा था। अब रोशनी पे पहुंचने के बाद उन तीनों को एक बूढ़ा आदमी मिलता है जो उन तीनों को बोलता है कि तुम सब काफ़ी लंबा सफ़र करके आए हो। और इसके बाद वो आदमी उन तीनों लड़कियों को अपने घर के अंदर ले जाता है। घर के अंदर वो बूढ़ा आदमी उन तीनों से कुछ अजीब बातें करने लगता है और वो जी यून को एक श्राइन में कैंडल जलाने का काम देता है। अब जब जी यून कैंडल जला रही होती है तभी उसे हॉस्पिटल का विजन फिर से आता है और वो अपनी माँ को भी देख पाती है। जी यून अब कुछ देर के लिए बेहोश हो जाती है और जब उसे होश आता है तो वो उस श्राइन से बाहर निकलती है। श्राइन से निकलने के बाद जी यून एक अंधेरे से भरे हॉलवे में पहुंच जाती है और अब उसे अपने बचपन के भी विजन्स आने लगते हैं। और फिर जीयुन पहुंचती है एक कमरे में। उस कमरे में वो बूढ़ा आदमी एक रिचुअल कर रहा था और उसने मीरा और सियोनजू को चेयर से बांध रखा था और ये सब देखकर जीयुन बुरी तरह डर जाती है। अब वो बूढ़ा आदमी भी जीयुन को देख लेता है और वो बूढ़ा आदमी असल में एक डीमन में बदल गया था जो अब जीयुन के पीछे भागता है। जीयुन अब उस बुढ़े से बच के जंगलों में भागती है और भागते भागते वो उसी रोड पे पहुंच जाती है जहाँ पे उसका एक्सीडेंट हुआ था। उस रोड पे जीयुन को अपनी गाड़ी के पास काफ़ी सारे पुलिस वाले दिखाई देते हैं और जीयुन उस जगह पे अपनी दोस्तों की लाशें देख पाती है और जीयुन समझ जाती है कि एक्सीडेंट में उसकी दोनों दोस्त मारी जा चुकी है और जीयुन खुद कोमा में चली गई थी और इसलिए उसे बार बार हॉस्पिटल का विजन आ रहा था और इसका मतलब अब तक जीयुन की आत्मा अपनी दोस्तों की आत्माओं के साथ नरक के दरवाजे पे चल रही थी। अब तभी जीयुन हॉस्पिटल में जागने लगती है और जागते वक्त उसे मीरा और सियुंजो की आत्मा भी दिखाई देती है। अब जीयुन जाग जाती है और उस टाइम पे रूम में कोई भी नहीं होता।
जीउन उठ के खड़ी होती है और वो शीशे में अपनी रिफ्लेक्शन को देखती है। अब अचानक ही शीशे में उसे वो बूढ़ा आदमी दिखाई देता है जो जीउन को अपना इंट्रोडक्शन देना स्टार्ट करता है। वो बताता है कि वो एक ऐसी शक्ति है जो मरे हुए लोगों को बताती है कि वो मर चुके हैं, पर ये बात उसने जीउन को इसलिए नहीं बताई थी क्योंकि वो उस वक्त जिंदा थी, पर अब जीउन का भी टाइम खत्म हो चुका है क्योंकि वो मर चुकी है। अब जीउन पीछे मुड़कर देखती है और उसे दिखाई देती है बेड पे पड़ी हुई अपनी लाश, जिसके बाद वो बूढ़ा आदमी जीउन को अपने पास बुलाता है। जीउन उस बूढ़े आदमी के पास चली जाती है और कहानी के एंड में जीउन अपनी माँ की रोने की आवाज़ सुन पाती है। यहाँ से सीन वापस सीयंग और मिस्टर पार्क पे जाता है और अब सीयंग को मिस्टर पार्क के आसपास बहुत सारी काली शक्ति फील हो रही थी और वो काली शक्ति धूल में बदलकर मिस्टर पार्क पे गिरने लगती है। अब मिस्टर पार्क सियंग को एक और फाइल देता है और अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करके सियंग एक नई कहानी सुनाना स्टार्ट करती है, जो होती है बियंग शिन नाम के आदमी की। सीन जाता है कहानी में और हमें बियंग शिन को दिखाते हैं। बियंग शिन का आज हाई स्कूल प्रोफेसर की जॉब का पहला दिन होता है और वो पहुंचता है स्कूल। स्कूल पहुंचने के बाद बियंग शिन वहां के एक टीचर से मिलता है जो बियंग शिन को बताता है कि अगर वो स्कूल के बच्चों से प्यार से पेश आएगा तो वो बच्चे बियंग शिन को ही मार डालेंगे, क्योंकि स्कूल के बच्चे बहुत ही ज़्यादा आतंकखोर हैं। अब बियंग शिन डर जाता है क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा काइंड हार्टेड लड़का है। बियंग शिन अब क्लास में जाता है, जहाँ पे क्लास में एंटर होते ही वो फिसल जाता है और उसका पैर एक बाल्टी में फंस जाता है। बियंग शिन अपना पैर बाल्टी से निकालता है, पर वो बाल्टी सीधा उसके सर पे जाके अटक जाती है और उसी टाइम पे बियंग शिन की पैंट भी उतर जाती है और क्लास के बच्चे बियंग शिन की फोटोज खींच लेते हैं। अब बियंग शिन इतना ज़्यादा ह्यूमिलिएट हो जाता है कि वो स्कूल की छत पे सुसाइड करने के लिए पहुंच जाता है, पर वो ऐसा नहीं कर पाता क्योंकि वो एक डरपोक आदमी है। अब बियंग शिन के पास आती है तानी नाम की एक लड़की। तानी बियंग शिन को बताती है कि अगर उसे इस दुनिया से बाहर निकलना है तो वो एलिवेटर गेम को खेल सकता है, जो एक ऐसा गेम है जो उसे इस दुनिया से बाहर निकाल देगा। तानी ये भी बताती है कि ये गेम उसकी दो दोस्त खेल चुकी हैं जो अब मिसिंग है। तानी बियंग शिन को सारे के सारे इंस्ट्रक्शंस बता देती है और बियंग शिन एलिवेटर गेम को खेलने के बारे में सोचता है। स्कूल के बाद बियंग शिन जाता है अपनी गर्लफ्रेंड के घर पे, जहाँ पे वो ये सारी बातें अपनी गर्लफ्रेंड को बता देता है और हमें पता चलता है कि एलिवेटर गेम खेलने के लिए बियंग शिन को एक खाली एलिवेटर में चढ़ना होगा और एक पर्टिकुलर नंबर की सीक्वेंस में फ्लोर्स पे जाना होगा और जब गेम पूरा हो जाएगा तो बियंग शिन एक दूसरी दुनिया में पहुंच जाएगा।
अब बियंगशिन की गर्लफ्रेंड को अपने बीएफ की बातों पे यकीन नहीं होता और बियंगशिन की गर्लफ्रेंड नोटिस करती है कि जो सीक्वेंस तानी ने बियंगशिन को दी है वो असल में बियंगशिन का ही फ़ोन नंबर है। अब इसके बाद बियंगशिन अपने घर पहुंचता है, जहां पे वो एलिवेटर में चढ़कर उस गेम को खेलने का फैसला करता है। बियंगशिन अपने मुंह में नमक वाला पानी भरता है क्योंकि ये गेम का पहला रूल था और जब तक वो दूसरी दुनिया में नहीं पहुंच जाता वो उस पानी को थूक या फिर पी नहीं सकता। अब बियंगशिन फ्लोर सेवन, टू, सिक्स, फाइव और फिर फोर्थ फ्लोर पे पहुंचता है। अब रूल के हिसाब से फोर्थ फ्लोर पे एक चुड़ैल एलिवेटर में चढ़ेगी, पर बियंगशिन को फ्लोर पे कोई भी नहीं दिखाई देता। अब एलिवेटर का गेट बंद होने लगता है और तभी एक डरावना हाथ एलिवेटर में घुस जाता है। उसे देखकर बियंगशिन की हालत खराब हो जाती है और वो अपना मुंह छुपा लेता है, क्योंकि रूल के हिसाब से अगर बियंगशिन ने उस चुड़ैल से बात करी तो वो उसे मार देगी। वो लंबे बालों वाली चुड़ैल अब एलिवेटर में चढ़ जाती है और बियंगशिन डरते हुए गेम को आगे बढ़ाता है, पर बीच में ही लाइट्स फ्लिकर करने लगती है और वो चुड़ैल बियंगशिन को बुरी तरह डराने की कोशिश करती है, पर बियंगशिन उस चुड़ैल की आंखों में नहीं देखता। अब वो फाइनल फ्लोर पे पहुंचकर उतर जाता है, पर वो चुड़ैल उसे एक बार फिर से रोकने की कोशिश करती है। बियंगशिन उस चुड़ैल को इग्नोर करते हुए आगे बढ़ता है और वो गेम को ख़त्म कर देता है और अब रूल के हिसाब से बियंगशिन एक दूसरी दुनिया में पहुंच गया है। अब बियंगशिन पहुंचता है अपने घर, जहां पे उसकी माँ किचन में होती है और वो सीधा टॉयलेट में चले जाता है। टॉयलेट में बियंगशिन को उसकी माँ का फ़ोन आता है और फ़ोन उठाने पे बियंगशिन को पता चलता है कि उसकी माँ पड़ोस में गई है और अब बियंगशिन डर जाता है क्योंकि अभी-अभी तो उसकी माँ रसोई में काम कर रही थी। अब बियंगशिन टॉयलेट से निकलकर किचन में जाता है, जहाँ पे उसकी माँ बहुत ही ज़्यादा बड़ी और भयानक होती है, जो मांस को टेबल पे काट रही होती है। बियंगशिन की माँ की आवाज़ भी बहुत ज़्यादा डिमोनिक होती है और वो बियंगशिन को उसके कमरे में जाने के लिए बोलती है। अब बियंगशिन डर के अपने कमरे में चले जाता है, जहाँ पे उसकी फैमिली फ़ोटो में सारे के सारे डीमंस होते हैं और वो समझ जाता है कि वो एक दूसरी दुनिया में फंस गया है जहाँ पे उसकी फैमिली डिमोनिक है। पर रूल्स के हिसाब से अगर बियंगशिन उन डीमंस को डायरेक्ट नहीं देखेगा तो वो सरवाइव कर जाएगा। अब बियंगशिन कॉल करता है तानी को और उसका फ़ोन अभी भी रियल दुनिया से कनेक्टेड होता है। तानी बियंगशिन का फ़ोन उठाती है और बियंगशिन सब कुछ तानी को बता देता है और तानी बियंगशिन की मदद करने से मना कर देती है, पर बियंगशिन काफ़ी ज़्यादा जिद करता है और तानी उसकी मदद करने के लिए आखिर में मान जाती है। अब तभी बियंगशिन की भयानक माँ उसे खाना खाने के लिए बुलाती है और बियंगशिन अपनी डिमोनिक फैमिली के पास जाता है, बट वो उन सबसे डायरेक्ट आंखें नहीं मिलाता।
वो डीमंस अपनी लंबी जीभ का इस्तेमाल करके खाना खाना स्टार्ट करते हैं और बियंगशिन की माँ ज़बरदस्ती उसे कीड़े मकोड़े खिलाने लगती है। अब उन सारे डीमंस को बियंगशिन पे शक होने लगता है और वो उसे सामने देखने के लिए बोलते हैं। अब बियंगशिन मजबूरन सामने देखता है, पर वो अपनी आंखें टेढ़ी कर लेता है, जिससे वो बच जाता है। अब वो डीमंस बियंगशिन को ऐसे कीड़े खिला देते हैं जो उसके पेट में ही रिप्रोड्यूस करने लगते हैं, जिसके बाद बियंगशिन का पेट बहुत ज़्यादा फूल जाता है और वो अपने मुंह में से बहुत सारे कीड़े बाहर निकालता है। अब डिनर के बाद बियंगशिन तानी को फिर से कॉल करता है और तानी फ़ोन पे बताती है कि उस जगह से बाहर निकलने का एक ही रास्ता है और वो ये है कि बियंगशिन को रात के करेक्ट बारह बजते ही बालकनी से कूदकर मरना होगा और नीचे गिरते वक्त बियंगशिन को चिल्लाकर एस्केप वर्ड बोलना है और जैसे ही बियंगशिन उस दुनिया में मरेगा वो असली दुनिया में लौट जाएगा। अब तभी बियंगशिन बुरी तरह डर जाता है क्योंकि वो डीमंस क्रीपी तरीके से उसे ही घूर रहे थे और वो डीमन पूरी कोशिश करेंगे कि बियंगशिन अपनी दुनिया में वापस ना लौट पाए। अब कुछ देर बाद बियंगशिन बालकनी पे जाने की कोशिश करता है और वो डीमंस वहीं पे बैठकर उसे देख रहे थे और बालकनी का दरवाज़ा भी लॉक होता है, जिससे बियंगशिन बालकनी में नहीं जा पाता और वो वापस अपने कमरे में जाकर इंतज़ार करने लगता है। अब जब बस एक मिनट रह गया था बारह बजने में, तभी बियंगशिन की माँ बोलती है उसे बालकनी से कपड़े लाने के लिए। अब बियंगशिन खुश होकर बालकनी की तरफ बढ़ता है, पर उसकी डिमोनिक फैमिली उसे बुरी तरह घूर रही थी। बियंगशिन बालकनी में जाके कपड़े उतारने लगता है और जैसे ही पाँच सेकंड रह जाते हैं बारह बजने में, बियंगशिन बालकनी पे खड़ा होके चिल्लाता है एस्केप। अब तुरंत ही उसकी डिमोनिक फैमिली बुरी तरह दहाड़ती है और उसकी माँ बोलती है कि हमारे घर की घड़ियाँ पाँच मिनट आगे हैं और बियंगशिन तभी रुक जाता है और उसका प्लान फेल हो जाता है। अब बियंगशिन तानी को फिर से कॉल करता है और तभी तानी की वो दोस्त वापस असली दुनिया में लौट आती है जो दूसरी दुनिया में फंस गई थी। अब वो दोनों बताती हैं कि वो आखिर बाहर कैसे निकली और बाहर निकलने का सिर्फ एक ही रास्ता है और वो ये है कि बियंगशिन को सबसे पहले नरक के दरवाजे तक पहुंचना होगा। अब वो दोनों दोस्त सारे इंस्ट्रक्शन तानी को बताती हैं और तानी वो इंस्ट्रक्शन बियंगशिन को फ़ोन पे बताना स्टार्ट करती है। अब बियंगशिन उन इंस्ट्रक्शन के हिसाब से आगे बढ़ता है और सबसे पहले वो उठाता है एक कैंची। अब वो जाता है बाथरूम में जहाँ पे वो टॉयलेट करता है और अपने ही टॉयलेट को अपने मुंह में भर लेता है और अब बियंगशिन अपने टॉयलेट को थूक या फिर पी नहीं सकता। अब वो शावर चालू करता है और वो टॉयलेट को भी फ्लश करता है और तभी टॉयलेट में हर जगह से खून भरने लगता है। अब तभी बियंगशिन की डिमोनिक फैमिली को भी पता चल जाता है कि वो क्या कर रहा है और सारे के सारे डीमंस टॉयलेट का दरवाज़ा तोड़ने में लग जाते हैं।
बियंगशिन दरवाजे को लॉक कर लेता है और खून से भरे हुए बाथटब में डुबकी मारता है और जैसे ही वो डुबकी से बाहर निकलता है वो पहुंच जाता है नरक के दरवाजे पे। अब आखिरी स्टेप तानी बियंगशिन को बताती है, जो ये होता है कि बियंगशिन को उस टाइम पे एस्केप चिल्लाना है जब नरक की आत्माएं उसे मारने के लिए बढ़े, और फिर उसे अपनी आंखें कैंची से फोड़ लेनी है और फिर उसी टाइम पे बियंगशिन असली दुनिया में लौट आएगा। अब नरक की आत्माएं बियंगशिन की तरफ बढ़ती हैं और वो एस्केप चिल्लाकर अपनी आंखें कैंची से फोड़ लेता है, पर तभी असली दुनिया में तानी को पता चलता है कि ये तरीका सिर्फ लड़कियों पे काम करता है। अब तानी के होश उड़ जाते हैं और दूसरी तरफ बियंगशिन बुरी तरह मारा जाता है और कहानी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। सीन वापस जाता है सीयंग और मिस्टर पार्क पे, जहाँ पे मिस्टर पार्क सीयंग से खुश हो जाता है और वो उसे जॉब दे देता है। अब उन दोनों की बातों से हमें पता चलता है कि जो मिस्टर पार्क है वो लोगों से बहुत ज़्यादा फ्रॉड करता है और वो लोगों की इंश्योरेंस का फ़ायदा उठाता है, और ये सारी बातें सीयंग को पहले से ही पता है और वो ये भी जानती है कि जॉब मिलने के बाद मिस्टर पार्क सीयंग की पावर्स का भी गलत इस्तेमाल करेगा और इसलिए वो आज रात काली शक्तियों को लेके आई है मिस्टर पार्क को सबक सिखाने के लिए। अब मिस्टर पार्क के आसपास काली शक्तियां घूमने लगती हैं और उसे डर लगने लगता है और अचानक ही बहुत सारी इविल स्पिरिट्स मिस्टर पार्क को पकड़ लेती हैं और उसे अपने साथ काली दुनिया में ले जाती हैं। ये सब देखकर सीयंग बहुत ज़्यादा खुश होती है और लास्ट में मिस्टर पार्क वापस भी आने की कोशिश करता है पर वो कामयाब नहीं होता और मूवी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो ये थी explanation horror stories 2 movie की, और मुझे आशा है कि आप सभी को ये मूवी समझ आ गई होगी और मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो को लाइक करके हमारा सपोर्ट जरूर करना। और अब मैं आप लोगों से मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।